भविष्यवाणी का कार्यालय और भविष्यवाणी का वर के बीच क्या अंतर है, चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में कई सारा लिंक्स दिया गया है, जरूर उस लिंक्स को देखिएगा। उस लिंक्स के द्वारा बहुत सारे वचन के बारे में आप गहरी जानकारी जान सकते हैं। भविष्यवाणी का कार्यालय, जिसको the prophetic office भी कहा गया है, और भविष्यवाणी का वर, जिसको इंग्लिश में the gift of prophecy कहा गया है, ये दोनों चीज़ों को हम बाइबल में पढ़ते हैं और ये दोनों अलग अलग तरीके से उपयोग होते हैं एक कलीसिया में। भविष्यवाणी का कार्यालय या prophetic ऑफिस ये वह है कि जब एक व्यक्ति को परमेश्वर चुनता है और उसे एक भविष्यवाणी का कार्यालय देता है जो एक लंबे समय के लिए होता है। ये लोग लंबे समय के लिए परमेश्वर के वचन को लोगों तक पहुंचाते हैं और आत्मिक अगुवाई बनकर रहते हैं। और हम बाइबल में यह भी पढ़ते हैं कि परमेश्वर इनके द्वारा बहुत सारे चमत्कारों को भी करते हुए। एफिशियन की पुस्तक का 4:11 से लेकर 12 में अपोस्तल पौल कहते हैं कि प्रभु यीशु मसीह कुछों को प्रेरित, कुछों को भविष्यवक्ता, कुछों को सुसमाचार प्रचारक, कुछों को चरवाहा यानी पास्टर और कुछों को बोधक यानी टीचर के रूप में बुलावट देते हैं, ताकि प्रभु यीशु मसीह का शरीर यानी कलीसिया का निर्माण हो। भविष्यवक्ताएं जैसा यशायाह, यिर्मयाह हुए, एज़ेकियल हुए, ये prophetic ऑफिस यानी भविष्यवक्ता के कार्यालय में थे, क्योंकि अगर हम इनको देखेंगे तो एक बहुत लंबे समय तक ये भविष्यवक्ता बनकर रहे हैं। और एक तरफ से अगर हम देखते हैं कि भविष्यवाणी का जो वर है, ये भविष्यवाणी का वर क्या है? ये भविष्यवाणी का वर ये है कि जब पवित्र आत्मा कोई भी एक विश्वासी को इस्तेमाल करता है और भविष्यवाणी उस व्यक्ति के द्वारा उंडेलता है, तो ये कोई भी समय हो सकता है और कोई भी विश्वासी के साथ ये घट सकता है। ये होता है the gift of prophecy यानी भविष्यवाणी का वर। भविष्यवाणी का जो वर है ना, ये भविष्यवाणी का कार्यालय यानी prophetic ऑफिस से अलग है। prophetic ऑफिस में या भविष्यवाणी के कार्यालय में एक ही व्यक्ति को लंबे समय तक इस्तेमाल करते हुए हम देखते हैं या इस्तेमाल होते हुए हम देखते हैं, लेकिन भविष्यवाणी के वर में ये अलग है। भविष्यवाणी का वर ये पवित्र आत्माओं के वरों में से एक है। जब हम पहला कुरिन्थियन 12:10 में पौलुस भविष्यवाणी के वर को बाकी के वरों के साथ तुलना करते हैं और पहला कुरिन्थियन 14:3 में वो उदाहरण देते हैं कि जो व्यक्ति भविष्यवाणी करता है वो लोगों के बीच में बल, उत्साह और आशा उत्पन्न करता है।
तो ये भविष्यवाणी का जो वर है ये विश्वासियों को पवित्र आत्मा के द्वारा दिया गया होता है। ये कोई भी विश्वासी पा सकता है और पवित्र आत्मा किसी को भी ये वर दे सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। जबकि हम भविष्यवाणी का कार्यालय या prophetic ऑफिस को जब हम देखते हैं, उसमें एक उदाहरण देते हैं, सैमुअल का उदाहरण हम लेते हैं। सैमुअल एक बहुत छोटे उम्र से ही भविष्यवक्ता के रूप में परमेश्वर के द्वारा चुना गया और परमेश्वर ने बहुत लंबे समय तक सैमुअल को इस्तेमाल किया। और यही नहीं बल्कि सैमुअल के द्वारा दो राजाओं को अभिषेक भी प्राप्त हुआ, यानी सैमुअल साउल को भी अभिषेक किए और सैमुअल दाऊद को भी अभिषेक किए। जब हम पहला सैमुअल 3:20 में और पहला सैमुअल 16:13 में जब हम पढ़ते हैं, इससे हमें यह पता चलता है कि जो भविष्यवाणी का कार्यालय है, जो prophetic ऑफिस है, वो लॉन्ग टर्म कमिटमेंट है, मतलब ये लंबे समय के लिए होता है और इसमें बहुत सारी जिम्मेदारियां जुड़ी हुई होती है उस व्यक्ति के साथ और उस व्यक्ति के जीवन के साथ और उस व्यक्ति का परमेश्वर के संबंध के साथ। जबकि हम नए नियम में पढ़ते हैं the gift of prophecy यानी भविष्यवाणी का वर, उसमें हम देखते हैं कि प्रेरितों का कार्य का 21वां अध्याय 9 से 10 वचनों में हम देखते हैं फिलिप के 4 बेटियां थे, ये चारों बेटियां भविष्यवाणी करती थी। उसके बाद हम और एक भविष्यवक्ता के बारे में देखते हैं जिनका नाम आगाबस है और ये भविष्यवक्ता आने वाले सूखे के बारे में भविष्यवाणी करता है। इस भविष्यवक्ता को पौलुस के ऊपर भविष्यवाणी करते हुए हम देखते हैं और ये भविष्यवक्ता कहता है कि पौलुस को उस शहर में नहीं जाने के लिए, अगर पौलुस उस शहर में जाएगा तो उसे गिरफ्तार किया जाएगा। तो हम ये देखते हैं कि किस रीति से भविष्यवाणी का वर नए नियम में इन लोगों के द्वारा इस्तेमाल किया गया है। अगर संक्षिप्त में अगर हम बताएं तो भविष्यवाणी का जो कार्यालय या prophetic ऑफिस होता है वो एक लंबा समय का बुलावा है और जो भविष्यवाणी का वर है वो एक वर है जो पवित्र आत्मा एक व्यक्ति को देता है और किसी भी व्यक्ति को दे सकता है और उस समय में पवित्र आत्मा उस व्यक्ति को इस्तेमाल करता है और परमेश्वर का राज्य को बढ़ाता है।